स्वागत है आपका Today Current Affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष कौन हैं? A डेनिस फ्रांसिस, B Joe Biden, C Antonio Guterres, D Narendra Modi. Answer A Dennis Francis. Explanation. संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष डेनिस फ्रांसिस 22 जनवरी 2024 को भारत की पाँच दिवसीय यात्रा पर नई दिल्ली पहुंचे। विदेश मंत्रालय ने कहा है कि उनकी यात्रा भारत संयुक्त राष्ट्र संबंधों को मजबूत बनाने और भारत की प्राथमिकताओं तथा वैश्विक चुनौतियों के बारे में विचारों के आदान प्रदान का अवसर है। अगला प्रश्न।
एशियाई मैराथन चैंपियनशिप 2024 में स्वर्ण पदक किसने जीता? A Huang Yongzheng, B Ashwini Jadhav, C मान सिंह, D Tyapkin Elia. Answer C मान सिंह। एक्सप्लेनेशन। भारत के मान सिंह ने हांगकांग में एशियाई मैराथन चैंपियनशिप 2024 में 2 घंटे 14 मिनट और 19 सेकंड के व्यक्तिगत सर्वश्रेष्ठ समय के साथ स्वर्ण पदक जीत लिया। चौंतीस वर्षीय भारतीय मैराथन धावक ने चीन के हुआंग योंगझेंग को पैंसठ सेकंड के अंतर से हरा दिया। अगला प्रश्न।
प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना निम्न में से किससे संबंधित है? ए सूरजमुखी की खेती से, बी रूफटॉप सोलर पैनल से, सी ग्रामीण आवास से, डी बाल स्वास्थ्य से। Answer B रूफटॉप सोलर पैनल से। एक्सप्लेनेशन। हाल ही में पीएम मोदी ने प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना को लॉन्च किया। यह एक केंद्र प्रायोजित योजना है। इसके तहत एक करोड़ से ज़्यादा घरों पर रूफटॉप सोलर पैनल लगाए जाएंगे, जिसकी मदद से लोगों को ऊर्जा का एक स्वच्छ साधन मिलेगा। प्रधानमंत्री द्वारा शुरू की गई इस योजना का उद्देश्य गरीब और मध्यम वर्ग के व्यक्तियों को रूफटॉप सोलर प्रोग्राम के तहत शामिल करना है। साथ ही इसका उद्देश्य ऊर्जा क्षेत्र में आत्मनिर्भरता लाना है। अगला प्रश्न। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 संस्थागत श्रेणी में किसे प्रदान किया गया? ए केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, बी केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, C national coast guard, D साठ पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल यूपी। Answer D साठ पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल यूपी। Explanation. Uttar Pradesh के साठ पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल को आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए साल 2024 के सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार के लिए चुना गया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने हाल ही में इसकी घोषणा की। इस पुरस्कार के तहत संस्थागत श्रेणी में विजेता संस्था को इक्यावन लाख रुपये नकद और एक प्रमाण पत्र प्रदान किया जाता है। वहीं व्यक्ति के मामले में पाँच लाख रुपये नकद और एक प्रमाण पत्र प्रदान किया जाता है। अगला प्रश्न।
बैडमिंटन में हाल ही में इंडिया ओपन 2024 महिला एकल टाइटल किसने जीता? A ताई त्ज़ु यिंग, B Ankita Raina, C PV Sindhu, D Chen Yufei. Answer A Tai Tzu Ying. Explanation. चीनी ताइपे की दिग्गज बैडमिंटन खिलाड़ी ताई त्ज़ु यिंग ने शानदार खेल का प्रदर्शन करते हुए इंडिया ओपन 2024 महिला एकल का खिताब जीत लिया। ताई त्ज़ु यिंग ने फाइनल में चीन की चेन यूफेई को मात दी। इंडिया ओपन 2024 का फाइनल नई दिल्ली के के डी जाधव इंडो हॉल में खेला गया।